और आपको सरप्राइजिंग लगेगा दोस्तों वन प्लस एंड रियलमी ये जो दो ब्रांड्स है सबसे फास्ट। चलिए दोस्तों चालू करते हैं आज की भी Technews है। जी हाँ, थोड़ा अलग लोकेशन, थोड़ा अलग एनवायरनमेंट में आज कर रहे हैं दोस्तों। कैसे लग रहा है जरूर नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। लेकिन जबरदस्त खबरें लेके आया हूं आपके लिए। सबसे पहले तो बोल दूं दोस्तों कि टिकटॉक जो इंडिया में बैन है, जिसकी पॉपुलेशन 1.3 बिलियन है, उधर बैन होने के बावजूद टिकटॉक दुनिया में सबसे ज्यादा डाउनलोडेड ऐप है। सोचिए, कुछ पिछले एक ही क्वार्टर में 175 मिलियन टाइम्स टोटल वो डाउनलोड हुआ था। मतलब फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम सब पीछे है, सबसे ऊपर टिकटॉक है। Even in revenues they are growing like crazy, मतलब यूट्यूब के भी आगे चला गया है। सोचिए, my god, that's what TikTok is. Short video format जो है ना, वैसे हमारा ट्रैकिंग शॉर्ट्स नहीं देखा तो जरूर जाके देखिएगा, टिप्स एंड ट्रिक्स बताते हैं आपको। वैसे हाँ, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ऐसी Technews हर रोज लाते हैं, बहुत सारे अनबॉक्सिंग भी आ रहे हैं, तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Technews अच्छी लगती है लाइक जरूर कीजिएगा। बात करते हैं आज के वीडियो की। ऐसी जबरदस्त वीडियो अपलोड करते रहते हैं, इसलिए सब्सक्राइब करने कह रहा हूं। आज दोस्तों हमने realme GT Neo 3 150 watt charging वाले स्मार्टफोन को का अनबॉक्सिंग किया हुआ है, जरूर जाके देखिएगा। 37,000 इसकी प्राइस आई हुई है। ओवरऑल रियली रियली गुड। इसमें वैसे 80 वॉट का भी वेरिएंट आता है, 80 वॉट चार्जिंग का, तो मुझे लगता है ज़्यादा लोग वो लेंगे क्योंकि थोड़ा सस्ता ज़रूर है। इफेक्टिव प्राइस अराउंड 30,000 है, so not bad at all. बात करते हैं पोल की। हमने पूछा था क्या आप वर्चुअल रैम फीचर यूज करते हो? 21% yes and 79% no. Alright, virtual RAM के बारे में हम इतना बात करते हैं लेकिन 10 में से 8 लोग इस्तेमाल नहीं करते हैं। That is very interesting. वैसे दोस्तों आज के, आज का जो लॉन्च इवेंट हुआ Realme Neo G Neo 3 G T, Realme GT Neo 3, my goodness, बड़े बड़े नाम हो गए। लेकिन उसी इवेंट में दोस्तों आज उनका पैड मिनी भी लॉन्च हुआ, बड्स Q2s भी लॉन्च हुआ, साथ में स्मार्ट टीवी एक्स सीरीज उनकी जो है वो भी लॉन्च हुई। अगर मैं आईपैड मिनी, आईपैड क्यों कह रहा हूं, उनका जो realme Pad Mini है इसके बारे में बात करूं तो 11,000 से ये स्टार्ट होता है, which I think is good. इसमें LTE and WiFi दोनों भी वर्जन आते हैं। अगर बड्स Q2s के बारे में बात करूं तो 10 mm के ड्राइवर्स हैं एंड 1999 इसकी प्राइस आई हुई है। अगर टीवी के बारे में बात करूं, स्मार्ट टीवी एक्स के बारे में, 40 एंड 43 इंचेस अलग अलग वेरिएंट्स है, बेजललेस डिजाइन वगैरह है इसमें, एंड प्राइस जो स्टार्ट होती है 23,000 है 40 इंच की, और 43 इंच की 26,000 है। So overall looking good, multiple launches from Realme. Alright, Realme के साथ में दोस्तों वन प्लस का भी बड़ा इवेंट आज हुआ जहां पे मल्टीपल डिवाइसेस लॉन्च हुए। एक तो OnePlus 10R launch हुआ, OnePlus Nord CE 2 Lite 5G ये भी लॉन्च हो गया, Nord Buds भी लॉन्च हुए। अब दोस्तों OnePlus 10R के बारे में बात करूं तो it is exactly the same as Realme GT Neo 3, सिर्फ प्राइस 2000 से ऊपर आई है। इसमें भी 80 वॉट एंड 150 वॉट का वेरिएंट आता है। अगर मैं C two Lite 5G के बारे में बात करूं तो 1999 मतलब बीस हजार के नीचे आया हुआ है। 120 हर्ट्ज आईपीएस एलसीडी स्क्रीन है, 695 प्रोसेसर है। मेरे हिसाब से you know it is one of those rare phones जो रेयर क्यों, एक ही फोन है वन प्लस का जो बीस हजार के नीचे आया हुआ है। शायद अब फिफ्टीन टू ट्वेंटी थाउजेंड के प्राइस रेंज में आ रहा है, which is good. Nord Buds के बारे में बात करूं तो 12.4 एम एम के ड्राइवर्स है, 2799 मतलब 2800 इसकी प्राइस आई हुई है। ब्लूटूथ 5.2, IP55, 7 घंटे की बैटरी लाइफ है सिंगल चार्ज में। So overall looks good and 2800 price भी अच्छी आई हुई है। सो या वन प्लस का बहुत बड़ा लॉन्च इवेंट हुआ, साथ में रियलमी का भी। ऑलराइट, बात करते हैं fastest growing smartphones brand in India. और आपको सरप्राइजिंग लगेगा दोस्तों, वन प्लस एंड रियलमी ये जो दो ब्रांड्स है सबसे फास्टेस्ट ग्रोइंग है। In fact first quarter of 2022 में आप देखोगे तो वन प्लस कुछ 347% ईयर ऑन ईयर ग्रोथ उन्होंने दिखाई हुई है। रियलमी के बारे में बात करूं तो 40% ईयर ऑन ईयर ग्रोथ है। लेकिन नंबर वन अगर मार्केट शेयर के बारे में बात करूं तो Xiaomi is still on top with 23% market share. Samsung का 20% है और रियलमी का जो है 16% मार्केट शेयर है। सो या OnePlus is doing very very good. इसे देखना यह है कि एप्पल का क्या है। एप्पल ने उसका जो प्रीवियस क्वार्टर था Q4 of 2021, तब बहुत जबरदस्त जंप ली होगी क्योंकि दिवाली सेल थी, बहुत सारे लोगों ने आईफोन्स लिए हुए थे। ऑलराइट, आईफोन 14 के बारे में बात करते हैं। इतने दिनों से जो आ, हम बात कर रहे थे दोस्तों, डिस्प्ले पैनल इमेजेस आ गए हैं उसके, और उसके हिसाब से पिल एंड होल जो प्रो वेरिएंट्स होने वाले हैं, प्रो एंड प्रो मैक्स, उसके अंदर पिल एंड होल होने वाला है। और नॉच जो है वो नॉन प्रो मॉडल्स, मतलब आईफोन 14 एंड आईफोन 14 मैक्स, इसके अंदर नॉच होने वाली है। Albeit it's going to be a smaller notch, so it is good. इस पहली बार हमें पंच होल के साथ आईफोन दिखने वाला है। वैसे कैमरास के बारे में बात करूं तो 48 मेगापिक्सल का कैमरा सेटअप भी होने वाला है। So they are going away from that 12 megapixel setup, now 48 megapixel iPhones. Alright, again X80 के बारे में, vivo X80 series के बारे में हम बात कर रहे हैं इतने दिनों से। फाइनली इंडिया लॉन्च डेट आ गई है उनकी, मई 18 को लॉन्च होने वाला है। फैंटास्टिक। वैसे इसमें दोस्तों दो फोन्स होने वाले हैं, Vivo X80 Pro and Vivo X80। Vivo X80 Pro जो होगा वो आने वाला है Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 पे, और जो नॉन प्रो वेरिएंट होगा सिर्फ vivo X80 वो डायमेंसिटी 9000 पे होने वाला है। एक बात याद रखिए, even though it is non pro, Dimensity 9000 जो प्रोसेसर है ना, कहा जा रहा है it is even more powerful at least on paper eight Gen one से। सो वेरी वेरी इंटरेस्टिंग। वैसे जाइस के ऑप्टिक्स होने वाले हैं with OIS, so camera obviously एक सीरीज का हाईलाइट होता है, वही कुछ होने वाला है vivo X80 में। वैसे we are going to do camera review, unboxing सब कुछ करने वाले हैं, अलग तरीके से करने वाले हैं। So it's going to be lot of fun with Vivo X80। Alright, Poco M4 5G launch हो गया है, ट्वेल्व ट्रिपल नाइन इसकी प्राइस है। कल मैंने सभी स्पेसिफिकेशंस बोले थे, वैसे ही कुछ है। ये 5G है दोस्तों एंड डायमेंसिटी 700 पे आता है। डुअल कैमरा सेटअप है, 50 प्लस टू, वो दो निकाल देते तो भी चलता था, 50 मेगापिक्सल सिर्फ रखते थे, at least they could have done that. नहीं तो सभी लोग ये दो मेगापिक्सल का सेकेंडरी कैमरा डालते हैं which is not good but twelve triple nine के हिसाब से मुझे लगता है it is a good deal आपको क्या लगता है POCO M4 5G के बारे में, ये जरूर बताएगा नीचे कमेंट सेक्शन में। वैसे दोस्तों डिस्प्ले भी अच्छा है, 6.58 इंच का 90 हर्ट्ज का डिस्प्ले है। So overall for thirteen thousand I will give it a thumbs up. Nothing Nothing आ गया है, नथिंग आ गया है, not with a device but with their launcher. Nothing launcher beta version जो है गूगल प्ले स्टोर पे आ गया है। So basically it is a skin, it is a UI, जैसे पोको लॉन्चर वगैरह वैसे Nothing Launcher है एंड मिनिमलिस्टिक है। उनका जो ज़्यादा जो जोर है दोस्तों वो विजेट्स के ऊपर, वेदर विजेट्स लेके आए हैं, क्लॉक विजेट्स लेके आए हैं, नथिंग के वॉलपेपर है वो भी थोड़े सिंपलिस्टिक है। ओवरऑल ठीक ठाक लग रहा है, मतलब nothing out of the world extraordinary कुछ नहीं है, but yes yet another Nothing launcher. वैसे अगर आप ट्राई करोगे इसे इंस्टॉल करना तो अभी सैमसंग के एस सीरीज पे, S twenty one, S twenty two पे एंड पिक्सल फोन्स पे अवेलेबल है। बाकी के ऊपर ट्राई कीजिए, शायद हो सकता है। रियलमी के हमारे हमारा एक फ़ोन था उसके ऊपर हमने ट्राई किया, इंस्टॉल हो गया। सो उन्होंने ऑफिशियली अनाउंस किया है सिर्फ सैमसंग एंड पिक्सल फोन्स के ऊपर, बट बाकी के फोन्स पे भी हो सकता है। ट्राई कीजिए और नीचे बताइए आपके फ़ोन पे हुआ क्या इंस्टॉल। ऑलराइट, वन प्लस के बारे में और एक खबर मैं बताना भूल गया दोस्तों। एक फ़ोन बाहर आया हुआ है जिसका नाम कोड नेम है one plus Meili, M E I L I. या ये हो सकता है कि OnePlus Nord 3 है। एंड इंटरेस्टिंगली ये जो नॉर्ड 3 है दोस्तों ये डायमेंसिटी प्रोसेसर पे होने वाला है। It could be on Dimensity 8000 processor, मतलब 5G होगा एंड डायमेंसिटी पे है तो एग्रेसिवली प्राइस भी होने वाला है। सो इंटरेस्टिंग, आगे की कुछ दिनों में बहुत सारे अनबॉक्सिंग लॉन्चेस वगैरह आ रहे हैं and I am as usually very excited about it. चलिए दोस्तों आज की हमारी थोड़ी सी अलग Trakin Tech news number 1338 होती है खत्म इधर ही। अगर अच्छी लगी लाइक जरूर कीजिए, सब्सक्राइब नहीं है वो कर दिया, शेयरिंग करना आपके हाथ में है और रिमाइंड करना मेरे हाथ में है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो तक keep tracking, stay safe and नहीं अभी तक वीकेंड नहीं आया, कल सैटरडे है।